हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सारे अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक काफ़ी मोटिवेशनल वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें मैं आप लोगों के साथ मेरी सीपीओ की जो complete journey है वो शेयर करने वाला हूं कि कैसे एक छोटे से शहर में रहकर मैंने दिल्ली पुलिस में एज ए सब इंस्पेक्टर तक का सफ़र तय किया, कैसे मेरी ऑल इंडिया रैंक 56 आई और प्री से लेकर फाइनल सिलेक्शन तक मुझे कितना टाइम लगा, क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े। तो सारी बातें हम इस वीडियो में करेंगे। ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और जो लोग इस चैनल पर नए हैं उनको मैं एक बार बता दूं, मेरा नाम विकास है और मैं cpo 2020 के थ्रू दिल्ली पुलिस में as a sub inspector selected हूँ, जिसमें मेरी ऑल इंडिया रैंक 56 थी। उसके अलावा मैंने CGL एग्जाम और CHSL एग्जाम भी क्लियर किए हैं। और ये चैनल जो है मैंने अभी अभी स्टार्ट किया है, जिस पर मैं ssc से रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो जब मैंने तैयारी स्टार्ट की थी, मेरा मेन टारगेट जो है वो CGL एग्ज़ाम था। मुझे ये था कि मुझे CGL के थ्रू इंस्पेक्टर बनना है। तो cpo के बारे में मुझे ज़्यादा पता नहीं था और ना ही मेरा कोई खास रुझान था इसकी तरफ। ये तो बस ऐसे ही बीच में cpo का फॉर्म आ गया था, लगभग जुलाई, हाँ जून या जुलाई में, जुलाई 2020 के लगभग इसका फॉर्म आया था। तो अब पैटर्न सेम होने के कारण मैंने भी फॉर्म भर दिया, ये सोचकर कि जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो तो सेम है, तो CGL के लिए हमारी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो 7 लाख एस्पिरेंट ने लगभग फॉर्म भरा था, उसमें से एक मैं भी था। तो अब cpo की जो tier 1 की एग्ज़ाम डेट है, ssc ने वो रिलीज़ करी। cpo का जो tier 1 मेरा एग्ज़ाम था वो था 24 नवंबर 2020 को, पहली शिफ्ट में मेरा एग्ज़ाम था। तो एक बार तो मैं देने भी नहीं जा रहा था, मतलब घर वालों ने बोला तो मैं देने के लिए गया कि चलो यार दे आते हैं, सही बात है, फॉर्म भी भरा है और पैटर्न भी सेम है तो अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो मैं एग्ज़ाम देने गया और जैसे ही मैं एग्ज़ाम देकर बाहर आया ना, तो मेरा एग्ज़ाम जो है वो थोड़ा सा अच्छा चला गया। मतलब पेपर जैसे हम लोग देते हैं तो हमें ये तो पता चल ही जाता है कि हमारा एग्ज़ाम कैसा गया है। तो उसके 10-15 दिन के बाद लगभग जो है वो आंसर की आई, और आंसर की में जैसे मैंने अपना स्कोर देखा तो मेरा स्कोर था 141 आउट ऑफ 200। तो cpo के लिए इस, ये स्कोर जो है वो काफ़ी अच्छा स्कोर माना जाता है, क्योंकि cpo का पेपर जनरली थोड़ा सा कैलकुलेटिव आता है, तो उसमें हमें ऐसे 170 180 के स्कोर कम ही देखने को मिलते हैं। तो मैं थोड़ा सा खुश हो गया कि यार अपना एग्ज़ाम जो है वो अच्छा चला गया। तो जैसे ही मेरा स्कोर जो है वो अच्छा आया, उसके बाद में मैंने cpo के लिए थोड़ा सा रिसर्च करना स्टार्ट किया, कुछ यूट्यूब वीडियोस देखे, कुछ आस पड़ोस में जो लोग सेलेक्टेड हैं उनसे पूछा। तो सबसे एक ही बात निकल कर आई कि जो cpo के थ्रू दिल्ली एसआई की वो पोस्ट है वो काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है और इसके लिए नंबर जो है वो काफ़ी ज़्यादा चाहिए। तो अगर आप इस पर सेलेक्ट होते हो तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है। तो मुझे भी धीरे धीरे फिर ये सब सुनकर ना दिल्ली एसआई की पोस्ट अच्छी लगने लगी थी और मतलब ये हो गया था मन में कि यार नहीं, अब इस बार तो हमें दिल्ली एसआई की पोस्ट लेनी ही है। तो उसके बाद में ssc ने 26 फरवरी 2021 को tier 1 का रिज़ल्ट रिलीज़ कर दिया था। तो उसमें जो राइटअप आया उसमें यूआर के लिए मेल कैटेगरी से जो कट ऑफ गई थी वो थी 114 नंबर। तो मेरा जो स्कोर था रो स्कोर ये 141 था, तो काफ़ी अच्छे खासे मार्जिन से मैंने tier 1 क्लियर कर लिया था। और उसके 5-7 दिन बाद में ssc ने मार्क्स रिलीज़ कर दिए कि नॉर्मलाइज्ड मार्क्स कितने हैं। तो उसमें मेरा नॉर्मलाइजेशन जो है वो ज़्यादा नहीं हुआ था, तो रो स्कोर मेरा 141 था और नॉर्मलाइज्ड स्कोर जो है वो 143।
तो tier 1 के रिजल्ट के बाद मैंने फिजिकल के लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट किया। तो थोड़े दिन तो मैं खुद से दौड़ा, उसके बाद में मैंने एक लोकल जो डिफेंस कोचिंग थी वो ज्वाइन कर ली थी। वहाँ पे जो रिटायर्ड फौजी सर थे और 10-15 बच्चे थे सिर्फ, तो वो उनको आर्मी के लिए दौड़ की प्रैक्टिस कराया करते थे, तो मैंने भी वो ज्वाइन कर लिया। और मार्च और अप्रैल 2 महीने जो है वो मैंने वहाँ पे अच्छे से प्रैक्टिस की थी। शुरुआत में तो काफ़ी प्रॉब्लम आती थी, मतलब दौड़ने के बाद घर पे आने के बाद मुझे नींद ही नींद आती थी, लेकिन धीरे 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 फिर मैंने दौड़ वगैरह ठीक हो गई। दो चीज़ों में मुझे काफ़ी प्रॉब्लम हुई, एक तो दौड़ का जो टाइम है उसमें मुझे ज़्यादा टाइम लगता था, साढ़े छः मिनट में, साढ़े छः मिनट का टाइम हमें मिलता था और मतलब मुझे 7 मिनट और ऐसे लगते थे। शुरुआत में तो 8-8 मिनट का टाइम मुझे लगता था। और हाई जंप जो है 4 फीट की हाई जंप होती है वो भी मुझसे नहीं होती थी शुरुआत में। तो मार्च और अप्रैल 2 महीने मैंने प्रैक्टिस की, उसके बाद में कोविड आ गया, तो मई और जून 2 महीने फिर जो है वो कोचिंग वगैरह भी बंद हो गई और हम लोग भी घर से बाहर नहीं निकले, तो सारी प्रैक्टिस जो है वो छूट गई थी। तो अब जुलाई के महीने में मैंने फिर से प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया। तो इसमें देखा कि पहले मेरा दौड़ का टाइम सही आने लगा था, लेकिन अब बीच में प्रैक्टिस छूट चुकी है, तो दौड़ वगैरह में वही साढ़े सात आठ मिनट का टाइम फिर से लगने लगा था। तो फिर मैंने सुबह शाम दोनों टाइम दौड़ना स्टार्ट कर दिया था। तो इसी बीच ssc ने जो है वो CGL एग्ज़ाम की डेट रिलीज़ कर दी। CGL 2020 tier 1 का एग्ज़ाम जो है वो मेरा 16 तारीख को शेड्यूल था। तो एक तरफ मुझे पढ़ना भी है और सुबह शाम दौड़ भी करनी है, तो शेड्यूल जो है वो काफ़ी एक्टिव हो गया था। और उसके बाद में दो अगस्त को, 2 अगस्त को ssc ने जो cpo एग्ज़ाम है उसकी फ़िज़िकल की डेट रिलीज़ कर दी एकदम से ही कि फ़िज़िकल जो वो 11 तारीख से स्टार्ट है और 20 अगस्त तक होगा। और मेरी फ़िज़िकल की जो डेट थी वो थी 18 अगस्त। तो उस वक्त जो शेड्यूल है वो काफ़ी हेक्टिक हो गया था, एक तरफ CGL के लिए पढ़ना भी है और फिज़िकल के लिए प्रिपेयर भी करना है। तो बाकी सब तो ठीक था, लेकिन हाई जंप जो है वो उस वक्त तक मैं नहीं कर पा रहा था। तो हाई जंप की ज़्यादा प्रैक्टिस के चक्कर में फिर एक दिन मेरे पैर में चोट लग गई थी, तो जिसे हाई जंप तो दूर की बात है, मुझसे चला भी ठीक से नहीं जा रहा था। तो फिर मैंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर को ये सब बताया कि सर 10 दिन बाद में मेरा फिजिकल जो है वो होना है, तो आप लोग इसका कुछ इलाज बताइए। तो उन्होंने एक्सरे वगैरह करके ये सब बताया कि देखो फ्रैक्चर वगैरह तो कुछ नहीं हुआ है, लेकिन अब आप जो है वो यहाँ पे दौड़ नहीं सकते, 10 दिन जो है आपके पास, आपको सिर्फ आराम करना होगा और उसके बाद में इंजेक्शन वगैरह ले लेना, तभी आप उस दिन दौड़ पाओगे, वरना आपका जो ये दर्द है वो जाएगा नहीं। तो अब 10 दिन तक तो मैंने बिल्कुल आराम ही किया था, फिर कोई फिजिकल वगैरह नहीं किया, सोचा जो होगा देखा जाएगा, डायरेक्ट वहीं पे जाके दौड़ेंगे। तो टेबलेट वगैरह वो रेगुलरली लेता था। तो 18 अगस्त को मेरा फिजिकल था और बीएसएफ कैंपस बीकानेर जो है वो वहाँ पर मेरा फिजिकल होना था। तो मैं 17 अगस्त को रात को ही वहाँ पे चला गया था, सुबह 7 बजे हमारा रिपोर्टिंग टाइम था। तो वहाँ का जो स्टाफ था वो काफ़ी अच्छा था और उस दिन मुझे दर्द वगैरह कुछ भी नहीं हुआ। ईश्वर के आशीर्वाद से सारे इवेंट जो है वो दौड़ वगैरह और सारे जो बाकी इवेंट है वो मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर कर लिए थे और अच्छा से मेरा फिजिकल जो है वो क्लियर हो गया था। तो फिजिकल के बाद में मेरा जो नेक्स्ट टारगेट था वो था मेंस का एग्ज़ाम। फिजिकल होने के थोड़े दिन बाद ही ssc ने मेंस की एग्ज़ाम डेट रिलीज़ कर दी थी। मेंस का जो एग्ज़ाम था वो 8 नवंबर 2021 को होना था। तो मेरे पास 2 महीने का टाइम लगभग था, सितंबर और अक्टूबर। अब क्योंकि मेरा जो टारगेट है वो दिल्ली एसआई बनना था और दिल्ली एसआई के लिए जो रैंक है वो काफ़ी अच्छी लानी होती है, क्योंकि 2020 में तो सबसे कम वैकेंसी आई थी दिल्ली पुलिस की। मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि जितने भी cpo आज तक हुए हैं उसमें दिल्ली एसआई की सबसे कम वैकेंसी जो है वो सिर्फ 2020 में आई थी। तो मुझे काफ़ी अच्छा स्कोर करना था अगर मुझे दिल्ली एसआई चाहिए तो। तो 2 महीने मैंने नीतू सिंह वाली बुक है, एसपी वाली, एसपी बख्शी वाली बुक है, उन सबको अच्छे से पढ़ा।
तो फिर 8 नवंबर 2021 को मेरा मेंस का जो एग्ज़ाम होना था वो जयपुर होना था। तो मैं एग्ज़ाम देकर जैसे ही बाहर आया तो मुझे ये लगा कि हाँ एग्ज़ाम तो अच्छा चला गया, लेकिन अभी भी देखते हैं क्या स्कोर आता है, क्योंकि इंग्लिश के पेपर में हम एग्जैक्टली नहीं बता सकते कि हमारे कितने क्वेश्चन सही है कितने क्वेश्चन गलत है। तो उसके 10 दिन बाद में आंसर की आती है और आंसर की आने के बाद जो मेरा स्कोर बन रहा था वो बन रहा था 188.75। ये मैंने रैंक आईक्यू से कैलकुलेट किया था। तो इसके बाद मुझे अच्छा लगा कि हाँ यार ठीक है, अब अच्छा स्कोर हो गया है, अब हम दिल्ली एसआई की रेस में हैं। तो अब उसके बाद में जैसे ही टीयर टू का फाइनल रिजल्ट आया तो टीयर टू के फाइनल रिजल्ट में मेरा एक मार्क्स और कम हो चुका था, क्योंकि ssc ने आंसर की में एक क्वेश्चन को गलत मान लिया था। तो अब मेरा मेंस का स्कोर हो गया था 187.5 और मेरा टोटल स्कोर हो गया था 331 पॉइंट समथिंग। तो अब स्कोर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक ठाक काम हो गया था, सोचा ठीक है मिल जानी चाहिए दिल्ली एसआई, लेकिन अभी मेडिकल जो है वो बचा था। तो cpo के एग्जाम में मेडिकल जो है वो काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले करता है। तो अब सारी चीज़ें हो चुकी थी, अब सिर्फ मेडिकल बाकी था। और मेरा जो मेडिकल की डेट थी वो थी 27 अप्रैल 2022। तो मेरा जो मेडिकल होना था वो जोधपुर के बीएसएफ के कंपोजिट हॉस्पिटल में होना था। तो हम लोग वहाँ पे सुबह छः बजे हम लोगों को अंदर एंट्री दे दी गई थी। एंट्री देने के बाद हमें दो तीन घंटे लगभग वहाँ पे बिठाए रखा गया और जो डॉक्यूमेंट काम होता है जैसे कि फॉर्म फिल करवाए जाते हैं वहाँ पे दो तीन, वो फॉर्म फिल करवाए गए। उसके बाद में हमें पंद्रह पंद्रह बीस बीस बच्चों के ग्रुप में बांट दिया गया और हमारा जो पहले तो यूरिन टेस्ट है, ब्लड टेस्ट है, वो सारे टेस्ट करने के लिए हमें बाहर ले जाया गया। और उसके बाद में दस दस पंद्रह पंद्रह के ग्रुप में हमें डॉक्टर के सामने पेश कर दिया गया। तीन तीन डॉक्टर थे और डॉक्टर ने हमें पर्सनली चेक किया और ढाई बजे तक जो है वो लगभग हमारा मेडिकल कंप्लीट हो चुका था। उसके बाद में हमें बस इंतज़ार करने के लिए बोला गया। तो उस वक्त सबको बस यही डर था कि अब कैसे भी करके आज पास हो जाएं, क्योंकि रिजल्ट उस वक्त तक नहीं सुनाया गया था। तो हमको रिजल्ट जो है वो लगभग शाम को सात बजे तक सुनाया गया। तब तक हम ऐसे ही बैठे थे, बस इंतज़ार कर रहे थे। तो इसमें सबसे पहले वो उन कैंडिडेट को रिजल्ट बताते हैं जो मेडिकली अनफिट थे और उन्हें री मेडिकल के लिए दूसरे दिन वापस आना था। और उसके बाद में जो कमांडिंग ऑफिसर थे उन्होंने जो मेडिकली फिट कैंडिडेट थे और उनमें एक मैं भी था, तो हम सबको कॉन्ग्रेचुलेट किया और कहा कि आप लोग मेडिकली फिट हो चुके हो और अब आप अपने घर पे जा सकते हैं और आगे का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस है उसमें जाएं। तो मेडिकली फिट पाए जाने के बाद मुझे ये तो कंफर्म हो गया था कि मैं cpo के थ्रू सब इंस्पेक्टर तो बन चुका हूँ, लेकिन अभी भी ये तय नहीं हुआ था कि मुझे दिल्ली पुलिस मिलेगी कि नहीं मिलेगी, क्योंकि वैकेंसी वहाँ पे काफ़ी कम थी। तो उसके बाद में ssc ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट रिलीज़ कर दी थी। तो मेरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो जून में शेड्यूल था। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाले दिन तो बस हम उसमें ज़्यादा टेंशन नहीं होती है, उस दिन तो हम दिल्ली चले गए थे। और दिल्ली जाने के बाद लगभग एक दो घंटे में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का सारा प्रोसेस हुआ ssc के जो हेडक्वार्टर में। उसके बाद में सिर्फ फाइनल रिजल्ट का इंतज़ार था। तो अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट दिन की। तो वो था पंद्रह जुलाई का दिन, क्योंकि इस दिन शाम को छः बजे के आसपास ssc ने cpo का फाइनल रिजल्ट रिलीज़ किया। तो अभी मुझे मतलब जैसे ये पता चला कि रिज़ल्ट रिलीज़ होने वाला है तो मैं नर्वस हो गया था और पाँच छः मिनट तक तो मैंने रिज़ल्ट भी नहीं देखा था, ये सोच कर कि अगर दिल्ली पुलिस नहीं मिली तो क्या होगा। तो फिर कैसे जैसे हिम्मत जुटा के मैंने अपना रिज़ल्ट देखा तो उसमें मेरी जो ऑल इंडिया रैंक थी वो तो 56 और जो मुझे पोस्ट अलॉट हुई थी वो दिल्ली पुलिस अलॉट हो चुकी थी। तो ये सब देख के मैं काफ़ी खुश हुआ था और फिर मैंने अपने फैमिली वालों को बताया तो सभी मतलब अब घर में एकदम खुशी का माहौल हो गया था। और जो डेढ़ दो साल की मेरी मेहनत थी वो मतलब रंग लाई, ये कह सकते हो आप। तो ये थी मेरी cpo SI बनने की कंप्लीट जर्नी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।